हेलो स्टुडेंट्स वेलकम तो मैं चैनल दिस इज रोशन सर्मैक्स चलिए मैं डिया स्टुडेंट्स एट क्लास तेलिगू सेकंड लैंग्विज रिवीव करेंगे एनलेज देखके देखेंगे कि आपने कितना लिखा एक बर चेक कर लेजी यहां पर दीखी एक पैरेग्र अपने शहर के जितने भी फूल्स है उनको मालूम करने के लिए थोड़ाया कुंतकालम तरवाता मंत्री आईदगुर मुर्खलु दुरकार प्रभू कुछ समय के बाद कुछ वक्त के बाद उनका वजीर पांच फूल्स मिले आई बार्शा वारी ने रेप सभलो प्रवेश बढ़तानों उनको मैं एकल दरबार में पेश करूँगा कहा दूसरे दिन तीन फूल्स उसके दरबार में राजो कोकरी की गुर्जचे पड़ एक एक बारे में बार्शा को समझाया महाराजा नेनो कट्टले को तुन्टे पट्ट को चाड़ो एक जनाव सकेंदर से क्या ब बार्शा उससे पूछा आउनों प्रभू तानों कुर्चुन्ना कुमा पै ताने नरकुत नाड़ो अनाड़ो प्रभू हो आई बार्शा जो खुद बैठा था उसी डाली को वो काड़ रहा था इसलिए में पकड़के लेक आया बार्शा बोल रहा अब बहुत आसान है दे ने फूल्स मिले आई दुगरो यहां पर देखे एस सेकेंड मौर को यह कड़ा प्रभीस पर टाड़ो उनको कहां पर दरपेश करें दरबार में यहां पर थर्ड वाला यहां पर मोदरे मुर्गुर पहला शक्स क्या बोला यहां से मैं शर्रिफ लगड़ें काट रहा था मुझको पकड़के ले Сक्षिर अई मोदरे मुर्गुर चेसन मुर्गुर पहला शक्स क्या गल्ती कर आपने फूलनस क्या था उसके अंदर जो डाली पे बैठा वो ये डाली काट रहा था इस तरह simple way में आप यह answers को कर सकते हैं यह हो गया अब second देखेंगे हम poem है देखी poem आच्छी तरह आपको करना है first क्या दिया है यहाँ पर himself लने वरिंदाम himself लने तो इसका first line यह होगा second line होगा और यह होगा third line यह होगा fourth line इस तरह आपको लिखना है यह शो कालन तूरचेद दाम लोकालन व मार्चेद दाम तो यहाँ पर देखें गंगा यमुना तरवात चपको दगगदी गोदावरी हमाले हिंदुस्ताण के पवित्र नदियाओं में बहने वाले गंगान यमना ऋवर उसके साथ उसके बाद गोदावरी गोदावरी मानवोल सकल सोकर्यल प्रस गोदावरी निदी इंसानों के लिए हर फेसलिटी मोहिय करा थी है गोदावरी देख्षण भारदेशन नदुल लो केल्ला पड़वाय नदी गोदावरी साथ इंडियान के जितने मी नदी हैं सबसे लंबी नदी है इधी महारास्टर लोनी नासीका त्रयम्बंकेश्वरी त्रयम्बंकेश्वरम लोनी पुट्टिन दी उनचे उनचे पाहाडों के दर्म्यान से छोटे छोटे नदियों को मिलाते वे 900 किलोमेटर का सफर करके ब्यावब बेंगाड में मिलती है इस जंगल में 16th सेंचरी में प्रेजन्ट एक भद्राचला मुलने वाला पुन्यक शेत्र वहां पर है भद्रादरी लेदा भद्रगिरी अनिकुड़ा पिरिसोर्च को भद्रादरी या भद्रगिरी भी बोलाते हैं अन्नोन पैरग्राम भारा देशन्ट नों पवित्र मैंना नदिला पेल लूच है भारत देशन में पवित्र नदी ये गंगा यमूना गोदावारी यह देक्षिन अब भारे देशनल पूर्वाइन देक्षिन सौथ इंडिया में सुबसे बड़ी नदी कुन सी है गोदावरी यहां पर सेगेंड गोदावरी ने देक्षिन कहां पर पैदा हुई यहां पर महारास्टा लोनी त्रैम बेख्षिन पुट्टी यहां तक आप लिख सकते हैं भद्राचलानी की गलाब वेरे बिशके और क्यों से कौन से नाम है यह बद्राद्री और भद्रेगिरी भी यह नेमस इस तरह सिंपल म में आप सौल्फ कर सकते हैं चलिए आंसर देखिए दाषरदि क्रिश्णमा चार्यविलो के बारे में आपको लिखना है यह ने देखिए ठोड़ा राइटिंग अजिस्ट कर लेना क्योंके मैं जल्जन्दी मिलेंगों दाषरदि क्रिश्णमा चारीलो अंद्रम चदुकुदाम निरंत्रम प्रयात नालु द्वारा उन्ननता एदुकुदामु माना देशान रक्षन नो कोसौन प्रती उक्करम नडुब विगुची मुंदुकु कलुदामु या उनसे दूसरा भी आंसर आप लिख सकते हीं। मैं एक पोईम से चदुदाम अनुकुण नाडु यह भी आप लिख सकते हीं। ओन से लिखेश्वें। नेक्स्ट रेंडव मुर्खुडु चेसेन तप्पो यह मेटों मी माटल लो रायाएंडी यह। मूडव मुर्खुडु चप्पिन तीसरा फूल क्या गलती करा। वह आप लिखनाय देखिए। मूडव मुर्खुडु तना उंगरान नी इंटलो पोगुट्टु कोनी विधुलो वेत्कुताडु। इला एंदु कुछ चेस्तुन नाओ आणि आडिकिते इंटलो चीकटी हुन्दी इकड़ वेल्तुर हुन्दी कावना इकड़ वेत्कुतुन आणु। यह आंसर इसका देशान नी मीरु ये विधंगा रक्षिस्तारो रायेंडी। इसका आणसर यहांपे देशान को आदेश को आप किस तरह रक्षा करते दीखें। अन्निट निवदली वारितों पोराड़ तानु। यह हो गया। गांधी जी चेपिना विशालो मेरु ये विधंगा अमोली चेस्तारों। गांधी जी के बाते हैं आप किस तरह अमल करते हैं। उसके बारे में आपको लिखना है बी वाला। यह देखिए। लोकम लो कन्नुकु बदलू कन्नु तीशकूंटे लोकम मुत्तम गुड़ी डोतुंदी अनि चेप्पारू। काउना गांधेजी चेप्पी ना आहिमसा मार्गम लोने नडवाली। अंदरी कंटे मूर्खूंणी नेने अनि मंत्रियान। सबसे बड़ा फूल मैही हूं क्यों कहा है वजीर यहां पे देखिए। अंदरी कंटे मूर्खूंणी नेने मंत्री अनिड़ानी क्यारणम होंदी। प्रजलो कस्टसोकालो तेल्षकोनी वारी समसलों दूरम चेशे नेन। इमूर्खूलों वेतकरानी की अथिमुख्यमायन समयम रुधाज चेशान। राज्युको सलहालों विच्चे नेनों इलांटी पनी चेशे नंदुको अंदरी कंटे मूर्खूंणी नेने। मूर्खूलों पनुलों यंदुकू चेए गोड़ुदू, फूल्स के काम क्यो नहीं करना चाहिए। स्काांसर यहां पेदेखिए। मूर्खूलों अंटे तेलिवी तक्वा वारू, वारू ये पनी चेशेना तनपनी की विरुदूगा चेशतारू, वीरी पनुले यलां उन्डालों उन्टायों मनम् मूर्खूला पाटमलों चदुकून्नाम। ओकर विये कमो पाई कूर्चुनारों अधे नर्गतारों, रेंडवाड गुर्राम पाई कूर्चुन या गड्डी मोपू तहला पाई पेट्टुकून्तारों, मूडवाड उन्गराने इंटलों पोगोट्टकोनी विधुलों चूसतारों इलां चेसी तना ताने नस्टम क लिगें चुकुंटारू यह हो गया यहां तक ठीक है अब नेक्स्ट 18 वाला दिखिए यहां पर 18 वाले में क्या करह है ताज महल के बारे में आपके फादर के बीच में कनवर्जेशन लिखना है एक छोड़ा सा कनवर्जेशन मैंने यहां पर लिखा दिखिए नेनु मैं नानना ताज महल एकड़ा होंदी तंडरी आगरा पट्रण लो नेनु आगरा पट्रण में एकड़ा होंदी तंडरी उत्तर प्रदेश रास्तर लो नेनु ताज महल नो यवर कट्टारू तंडरी शाजहान राजू नेनु ताज महल देनी की प्रतिका तंडरी प् मतम करना मान वात्व मुख्यं, कुलम करना गुण मुख्यं, जाती करना नीति मुख्यं, आप कोई भी लिख सकते हैं, येही जरूरी आपके लिए नहीं है। उसके बाद भारत देश्म शांती मारगं विशयाणी तेले जेसे आधि सुत्तूल। इंदुस्तान के शांते मारगर, शांती के रास्ते पे चलाने के लिए फाइफ आपको क्या करना है, प्रोबस आपको लिखना है, यहां पे दिखिये, चे एंडी लेता चावंडी, देश के पर है, देश को देवलप करो या मरो, इसके बाद आथे हैं, पार्ट बी, अभिनन दिन्चू बने तारीफ करना यहाँ पर लिखना नेनू बागा चदिविते मैं अच्छा पड़ूंगा तो चदिविते तल्ली दंडुलू अभिनन्दिन चारू इस तरह पर इस लिख सकते हैं नगरम यहाँ पर लिख सकते हैं हैं हैदराबादू हिदराबाद बहुत बड़ा सिटी है अब यह तो आसा ने दीक है मूर खुडू इसका मेनिंग लिखना है मूर खुडव बीवाला यह आ देगा मूर खुडू बीवाला विश्वम इसका मतलब लोकम साधना इसमें से कोई भी नहीं है आपको कोई से भी नहीं लिखना है अन्दु को करोना जाली करोना माने रहें शत्रो लिल्लपड़ु माने को नस्टम चेवें शत्रो लुमाने दुश्मन पगवाड़ु शिवा तिरपती की एगी तिरगी वच्चाड़ू शिवा तिरपती को जाके आया है इतरलो मंच चेड़ानी को पून को वाली सिद्ध पड़ू वर्षालो पड़कोंटे करव काटकालो वस्ताई मने ए करव क्षामू इसका टेन माक्स के लिए अच्चू से स्टार्ट होने वाला वर्ड अच्चू आ ये शुरूर हो रहा सी हल्लूलू ये शुरूर होने वाला ए ये वर्ड उसके बाद यहाँ पे देखिए हस्राँ हरस्वम तो मतलब है ये हरस्वम मतलब फस्ट वर्ड से दीरगम से शुरू होने वाले उतम C ये पूरे पढ़ना है इसके अंदर अच्छो लोकों सा है A वाला अच्छो है C गड़ी पारा इसके अंदर दीरगम ये है पा B इसके अंदर हस्रा श्रा लोकों से है इसके अंदर वो आपको पढ़ना है कामला D पुच्छा काया वत्तुरहसवाला चा से नवला इसके अंदर अच्छो वाला कौन सा है ओ यहां पर बी जिसके अंदर हलूलो कौन सा है इसके अंदर दा यह आपका पेपर था all the best my dear students